तो ये है हमारी Yamaha R15 का magnet, जिसके दो टुकड़े हो चुके हैं, वो भी नॉर्मली बाइक चलते हुए। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ऐसा क्यों हुआ और इससे बचा कैसे जा सकता है, इसका solution क्या है। और अगर आपके पास Yamaha R15 version 3, R15 version 4, r15m है तो ये वीडियो आपको डेफिनेटली देखनी चाहिए। और अगर आप mechanic हैं तो भी, एंड इन जनरल अगर आपको मोटरसाइकिल्स के बारे में जानने का शौक है तो भी, because इस वीडियो में आपको सभी problem का solution मिलने वाला है इस चीज़ से रिलेटेड। साथ ही साथ कुछ सवाल हैं जो कि खड़े होते हैं मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के लिए, तो इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात होने वाली है। हेलो गाइस, मेरा नाम है Jeet, welcome back to the channel and without wasting much time let's get started.
But उससे पहले बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि हैं Carpium bike scanner. So basically Carpium bike scanner की हेल्प से आप अपनी बाइक को प्रॉपर्ली स्कैन कर सकते हैं, उसके कोड्स हैं उनको डायग्नोज कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, सर्विस रीसेट कर सकते हैं एंड साथ ही साथ जो लाइव डेटा है बाइक का उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं।
सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, go and check it out. And अभी बैक टू द वीडियो. तो शुरुआत करते हैं इसके किलोमीटर्स से। सो एज you can see ये बाइक चली है 25,271 किलोमीटर्स। 2020 का ये मॉडल है, R15 version 3 BS6 belong करती है मेरे एक खास दोस्त से, जिससे थोड़े दिन पहले, थोड़े दिन तो क्या ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से 6 से 8 महीने हो गए होंगे, मैंने परचेस कर ली थी। अब सवाल ये है कि जब ये मोटरसाइकिल इतनी अच्छी कंडीशन में है, इसकी सर्विस भी टाइम पर हुई है, इसकी वारंटी को भी हमेशा माइंड में रखा गया है। खैर अभी इसका टाइम पूरा हो चुका है, मतलब लगभग 2 साल हो चुके हैं इसको, तो मेरे को नहीं लगता कि वारंटी क्लेम इसका मिलेगा। और वैसे भी ये इतनी बड़ी चीज़ भी नहीं है कि इसके लिए मैं जा कर के वारंटी क्लेम करूं। हालांकि आपके साथ अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको वारंटी क्लेम करनी चाहिए। मैं ये नहीं बोला कि आप मत करो, but me being a mechanic खुद ही ठीक कर लूँगा यार, इतने इसमें, इतना इसमें खर्चा भी नहीं है और कंटेंट भी बन ही रहा है, so that's also a good thing. मेरे को सर्विस सेंटर पर जा करके वहाँ पर हल्ला करके वीडियो बनाने का, मैं उस टाइप का बंदा नहीं हूँ। I hope you will understand that. तो बाइक में कोई problem नहीं है, तो ये हुआ कैसे, तो पहले इसकी जो स्टोरी है वो जान लेते हैं, उसके बाद में इस problem पर भी आएंगे। तो लगभग एक डेढ़ महीने पहले की बात है, मैं जयपुर से वापस आ रहा था एंड जयपुर से निकलने के बाद में इसमें एक अजीब सी आवाज़ आने लग गई थी। जैसे r15 की जो क्लच हाउसिंग है, कुछ लोग समझ पाएंगे, कुछ लोग नहीं समझ पा रहे, उसके लिए सॉरी, बट आप ये समझ लीजिए जब दो मेटल के पार्टिकल्स जिनको आपस में रिवेट से जोड़ रखा है वो अलग होने लगते हैं, तब जो आवाज़ आती है, वैसे इसमें आवाज़ आने लग गई थी। अब r15 में वर्जन 3 में तो खैर इतनी problem नहीं है, thanks to slipper clutch. V2 में क्लच हाउसिंग की जो रिवेट्स हैं वो डैमेज हो जाती थी एंड उसके बाद में क्लच हाउसिंग में प्ले आने लगता था, जिसकी वजह से बहुत ही अजीब और घटिया sound आती थी। एंड वो sound इसमें आने लग गई, बट वो आ रही थी magnet की तरफ से। तो समझता हूँ मैं वहीं पर गया था कि हो गया काम। बट अब रात का टाइम था, लगभग 11-12 बज रहे थे, तो उस टाइम पर कोई शॉप भी अवेलेबल नहीं थी और ट्रस्ट मी बैग में मैं इतने टूल लेकर के नहीं चलता हूँ कि मैं बाइक का magnet खोल लूँ। एंड अगर खोल भी लेता तो वहाँ पर चेंज कैसे करता। तो मैंने डिसाइड किया कि चलो ठीक है, जो भी होगा देखा जाएगा, थोड़ा आराम से चलते हैं, घर तो पहुँच जाएंगे। लकी मी घर के आसपास पहुंच गया था। घर से मेरे ख्याल से 10-12 किलोमीटर के आसपास इसका ब्रेकडाउन हो गया था, मतलब एकदम ही इसने स्टार्ट होना ही बंद कर दिया था। एंड उस टाइम पर मुझे लगा था कि इंजन ही गया, मतलब क्रैंकशाफ्ट टूट गई है ऐसा लग रहा था, because self काम ही नहीं कर रहा था। स्टार्टर प्रेस कर रहे थे बट कुछ हो नहीं रहा था। तो मैंने कहा ठीक है चलो, it was a bad day, कोई problem नहीं है, इसको हम हमारी दूसरी बाइक से बांध करके घर ले आए। एंड उसके बाद में इसको मैंने खड़ा कर दिया था। अब कल ऑल ऑफ ए सडन पता नहीं क्या मन बना, अब वीडियोस तो आ नहीं रही हैं, इनकंसिस्टेंसी भी बहुत है, हज़ार चीज़ें चल रही हैं ज़िंदगी में, उन सबको एक बार है ना प्लीज़ उसके लिए माफ़ करना, बट कोशिश कर रहा हूँ कि चीज़ें फिर से ट्रैक पर आ पाएँ। बट कल पता नहीं क्यों यार मूड बना कि इसको खोल करके देखते हैं, एक magnet वाली साइड खोल करके देखते हैं, बस इतना ही मूड था, because आप लोगों के लिए वीडियो बनानी थी एंड कोई भी यूट्यूबर अपना कंटेंट नहीं छोड़ता है, ये आप लोगों को भी पता है। बट मेरी आदत है यार, पहले मतलब एक्साइटमेंट होने लगती है, कल मूड भी था वीडियो शूट करने का, कल मूड था नहीं, तो मैंने ऐसे इसका एल एच कवर खोल लिया, फेयरिंग वगैरह निकाल के। एंड टू माई सरप्राइज मुझे ये देखने को मिला, ये जो इसका magnet है, ये ये वाला जो हिस्सा है ये एल एच कवर में ही चिपका हुआ था एंड ये प्रॉपरली लगा हुआ था। तो मैंने सोचा कि शायद इसका जो नट है वो लूज हो गया होगा एंड उसकी वजह से वोबल होने की वजह से ऐसा हुआ है, बट ऐसा नहीं था। इसका जो नट है, जो 17 मिलीमीटर का नट यहाँ पर लगता है, वो प्रॉपरली टाइट था, इतना टाइट कि ये जो magnet है इन दोनों में से पता नहीं किसने किया, बट उस नट को भी डैमेज कर रखा था। उसके जो थ्रेड वाला सेक्शन होता है क्रैंक का, ये वाला, ये थोड़ा सा बेंड हो रखा था फ्रंट से, तो वो प्रॉपरली टाइट था, उसमें कोई issue नहीं था। issue था इस magnet में। तो अब सबसे पहले क्या-क्या नुकसान हुआ है इस काम की वजह से वो आपको बताता हूँ, बट उससे पहले आपका ये जान लेना जरूरी है कि ये बाइक जब एकदम बंद हुई उस टाइम पे ये मेरे ख्याल से चार पाँच हज़ार आरपीएम पे चल रही थी एंड जब से ये आवाज़ आनी शुरू हुई तब से मैं इसको चला भी चार पाँच साढ़े पाँच हज़ार आरपीएम तक ही रहा था, बिकॉज मुझे पता था कि अगर हाई स्पीड पर कोई चीज़ टूटेगी तो वो मेरे लिए भी जानलेवा हो सकती है, बिकॉज टायर लॉक हो सकता है उसकी वजह से। एंड इस सिचुएशन में एबीएस भी आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता है, बिकॉज चैन लॉक हो गई है तो उसमें ब्रेक्स की वजह से लॉकआउट नहीं हुआ है। तो मुझे डर था, मरना मैं चाहता नहीं था, इसलिए मैं आराम आराम से चला रहा था, तो उसकी वजह से इंजन में उतना डैमेज हुआ नहीं है। लेकिन अगर आप आठ नौ दस हज़ार आरपीएम पर रहेंगे और ऐसा कुछ होता है तो गुड लक। तो इसलिए सबसे पहले डैमेज देख लेते हैं एंड फिर इसका solution भी बताता हूँ कि दोबारा ऐसा ना हो, ऐसा आपको क्या करना है। तो सबसे पहला डैमेज तो magnet का ही है। आप देख सकते हैं इसकी जो ये ऊपर वाली लेयर आती है ये उखड़ने लग गई है, तीनों इसकी रिवेट टूट चुकी हैं यहाँ पर। मतलब ये ऑब्वियस सी बात है यार, आवाज़ आने लगी थी, उसके बाद भी मैंने इसको 150 किलोमीटर चलाया है, तो उसकी वजह से इसमें प्ले आ आ करके इसके ये वाले जो होल्स हैं वो भी अच्छे खासे फैल चुके हैं।
एक रिवेट का टुकड़ा यहाँ पर टूट के चिपका हुआ है, बहुत सारे मेटल पार्टिकल्स, मेटल शेविंग्स हैं, वो magnet पर चिपकी हुई हैं। एंड पीछे की साइड से भी magnet की हालत कुछ ज़्यादा खास है नहीं। दो रिवेट अभी भी निकल चुकी हैं, बट ये ये वाला जो सेक्शन है इसमें अभी भी अटकी हुई हैं। तो ये तो सबसे पहला डैमेज है, बट यहाँ तक बात रुकी नहीं। इसमें देखिए, इसमें जो magnet कॉइल है उस पर आप ये स्क्रैचेस देख सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर सारी जगह हो रखे हैं। ये हुए हैं magnet की वजह से। एंड अनफॉर्चुनेटली चाहे ये magnet कॉइल अभी काम कर रही हो या नहीं कर रही हो, इसको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये आगे चल कर के किसी और राइड में कहीं ऐसी जगह पर जा कर के धोखा देगी जहाँ पर मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगा। उसके अलावा जो सीपीएस है उसके नीचे एक प्लेट आती है, वो प्लेट अंदर की साइड जा चुकी है, because magnet जब टूटा तो वो इसके अंदर चला गया पूरा, एंड उसने एज you can see इन सब चीज़ों को घिस दिया है। मतलब ये जो आपको ये निशान दिख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये एल एच कवर में magnet जब ढीला होकर के चला है तो उसकी वजह से हुआ है, because L H cover का ये वाला जो हिस्सा है और magnet का जो फेस है, magnet का ये वाला हिस्सा, इसके बीच में बहुत कम गैप रहता है। और जब ये लूज हो गया, इसकी रिवेट्स हैं उन्होंने अपनी पकड़ छोड़ दी, तब ये हिलने लगा, वोबल करने लगा, तो ये यहाँ पर घिस करके इन सब चीज़ों को डैमेज कर चुका है। सेम इसका अंदर वाला जो सेक्शन है या फिर ये जो रिवेट्स हैं, ये जो magnet कॉइल है उससे टकराई हैं एंड उसको डैमेज किया है। बट ये सब ठीक है, ये सब बचने वाली चीज़ें हैं कि चलो ठीक है यार, दो चार पाँच हज़ार का खर्चा हो जाएगा एंड ये सारी चीज़ें नहीं डल जाएंगी। बट problem यहाँ पर रुकी नहीं है। अब problem ये है कि ये जो आपको मेटल पार्टिकल्स दिख रहे हैं, ये इंजन में भी तो गए हैं। इंजन ऑयल हर जगह सर्कुलेट करता है इंजन में, अपार्ट फ्रॉम कंबशन चैम्बर, तो उसमें भी ये सारे पार्टिकल्स गए हैं। इंजन ऑयल इसका मैंने निकाल रखा है, अब इसमें तो आपको कैसे दिखाऊं मेटल पार्टिकल्स, बट इसका जो ड्रेन बोल्ट है उसमें आप देख सकते हैं ये सब मेटल के टुकड़े हैं। एंड ये इंजन में अगर चलेंगे तो आप समझ सकते हैं कि इंजन की क्या हालत होने वाली है। और उससे भी बड़ी problem है, इसका जो नट है ये वाला, ये अंदर की साइड से, I hope आपको दिख रहा होगा, निकालते टाइम हुआ है ये, मैंने कुछ भी नहीं किया है। मेरे पास प्रॉपर टूल्स वगैरह भी हैं magnet को निकालने के लिए। एंड मेरी पुरानी वीडियोस से आप देख सकते हैं कि मैं किस टाइप का काम करने में विश्वास रखता हूँ। सो I think इतना ट्रस्ट तो आप मेरे पे कर सकते हैं कि इसको मैंने खोला है तो तरीके से ही खोला होगा। लेकिन फिर भी ये जो नट है इसने खुलने का नाम नहीं लिया, तो उसकी वजह से थोड़ा सा जो इसका फ्रंट सेक्शन है इसको थोड़ा सा ग्राइंडर से स्मूथ करना पड़ा ताकि ये नट है ये निकल सके, और अब ये लगने वाला नहीं है। तो इसके लिए तो जुगाड़ कर लेंगे। बट the thing is कि एक छोटी सी चीज़, तीन रिवेट्स जो कि अपना काम प्रॉपर्ली नहीं कर पाई, उनकी वजह से कितना नुकसान हो गया। अब बहुत से लोग ये बोलने वाले हैं कि क्या हो गया यार, एक बाइक में हो गया, तो वो problem नहीं है यार। problem क्या है वो अभी समझो। ये जो magnet है ये है Yamaha R15 version 2 का, और ये टूटा हुआ magnet है r15 version 3 का। अब जनरली क्या होना चाहिए कि आप वर्जन 2 से वर्जन 3 में शिफ्ट करते हो तो कुछ अच्छा होना चाहिए। जनरली दिमाग तो यही कहता है कि जब किसी चीज़ का अपडेटेड वर्जन आता है तो उसमें कुछ अच्छा होना चाहिए ना। तो ये क्या है भाई, एक दो तीन चार पाँच छः, इस magnet को इसके पीछे वाले, मेरे ख्याल से ये बैलेंसर का काम करता है एक तरीके से, तो इस magnet को इसके साथ लगा करके रखने के लिए yamaha ने वर्जन टू में छः रिविट्स यूज़ करी हैं एंड वर्जन थ्री में इन्होंने तीन रिविट्स यूज़ करी हैं, एक दो तीन। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि उससे भाई वेट सेविंग हुई है, तीन रिविट्स का वजन कम हो गया, performance so called performance motorcycle है ये, इसमें तीन रिविट्स का वेट कम हो गया तो उससे परफॉर्मेंस कितनी बेटर हो गई है। चलो ठीक है भाई, मान लेते हैं एक बात, और मैं ये नहीं बोल रहा कि जो इंजीनियर्स बैठे हैं वो बेवकूफ़ हैं, ऐसा नहीं है। उन्होंने वेट सेविंग्स करी है नो डाउट, और उन्होंने आर एन डी भी करी है कि तीन रिविट से काम चल जाएगा क्या, लेकिन ये किस नाम पर हुआ है वो मेरे ख्याल से आज के टाइम पर हम सभी को पता चल चुका है, a thing which is called cost cutting. लेकिन यार कम ऑन, cost cutting के नाम पर किया क्या? चलो ठीक है, मैंने माना कि एक लाख मोटरसाइकिल्स अगर yamaha ने बेची हैं तो उसमें से मेरी ही बाइक में ये दिक्कत आई है कि इसका magnet अलग हो गया है। लेकिन आप एक बात सोच के देखो कि पहले yamaha ने छह रिविट क्यों दी थी, अब तीन क्यों कर दी? सेम है ये, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें ये जो स्पेसर्स लगे हुए हैं ये बेसिकली सीपीएस को सिग्नल देने का काम करते हैं। ये सब सेम है, ये बीच में इसमें खाली है एंड सेम आपको इसमें देखने को मिलेगा, ये बीच में खाली है एंड उसके अलावा ये जो है आप प्रॉपर्ली देख सकते हैं। रही बात इन होल्स की, तो ये बैलेंस के लिए बनाया जाता है, मतलब जो कास्टिंग होती है इनकी तो उसमें इस पूरे का वेट एक जैसा रहे उसके लिए इसमें ये होल्स ड्रिल कर रखे हैं। um, कैसे समझाऊं, व्हील बैलेंसिंग समझ लो, जैसे कार की रिम होती है उनको बैलेंस कराते हैं तो उसमें वेट लगाते हैं ना जगह जगह पर, वो इसलिए होता था कि उसका पूरे का वजन है वो इक्वली रहे। अगर वजन इक्वल नहीं होगा तो वो वोबल करेगा, बिकॉज एक जगह वेट ज़्यादा होगा एक जगह वेट कम होगा, तो फिर वो वाइब्रेशंस क्रिएट करेगा एंड कार के केस में वो हैंडलिंग में बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है। तो इसलिए इसमें ये होल्स बना रखे हैं ताकि इसका वेट प्रॉपर रहे। बट मैं ये कहना ये चाह रहा हूँ कि चीज़ सेम है, तो जब पार्ट सेम है दोनों ही, तो आपने फिर इसमें ऐसा क्यों किया कि इसमें आपने तीन ही रिवेट दिए? ये सवाल है जो कि मैं मैन्युफैक्चरर से पूछना चाहूँगा। तो जो problem थी वो मैंने आपको बता दी, क्यों हुई है वो भी बता दी। अगर आप सहमत हैं तो ठीक है, वरना कमेंट सेक्शन खुला है, आपको जो करना है जो बोलना है वो आप बोल सकते हैं। आप मेरे साथ खड़े हो सकते हैं, आप कंपनी के साथ खड़े हो सकते हैं, बाकी मैं कंपनी के खिलाफ नहीं हूँ। I love their motorcycles, I love their product, it is just कि मैं चाहता हूँ कि हर कंपनी अच्छा करे, ख़राब ना करे। बाकी मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स के केसेस आते ही रहते हैं यार, नथिंग कैन बी परफेक्ट। काफ़ी अच्छी मोटरसाइकिल है, 25,000 किलोमीटर चली है, काफ़ी अच्छी मेरी मेमोरीज़ हैं एंड ऐसा नहीं है कि मेरे को कोई शिकायत है। इट इज़ जस्ट कि एक स्टूपिड सी दस रुपये की रिविट की वजह से मेरा काफ़ी नुकसान हो गया। तो एक गुस्सा तो वो है, दूसरा गुस्सा ये है कि जब कंपनी पहले से छः रिवीट दे रही है तो अब तीन करने का क्या फ़ायदा है। हालांकि I understand cost cutting वाले पर्सपेक्टिव से, बिकॉज आप जब दस हज़ार, एक लाख, दस लाख बाइक्स बेचते हो, हालांकि दस लाख वाला तो मेरे को मैं श्योर नहीं हूँ कि r15 की दस लाख यूनिट्स बिके हैं नहीं, पर हाँ एक लाख तो मेरे ख्याल से इजीली क्रॉस कर लिया होगा। अगर सिर्फ v3 नहीं किया तो बाकी के सारे वर्जन ने कर लिया होगा, वो सारा डेटाबेस मैंने देखा नहीं है। बट द थिंग इज़ कि उनके लिए ये सिग्निफिकेंट अमाउंट है, मतलब आप पाँच दस रुपये अगर एक बाइक में किसी पार्ट से निकाल सकते हैं तो आपका काफ़ी पैसा बच जाता है। बट यार ऐसे मत करो प्लीज़, रिक्वेस्ट है। तो अब बात आती है कि इसका solution क्या है। तो solution यही है भाई, मैं तो वर्जन टू का magnet डालने वाला हूँ। ये मेरी वाली वर्जन टू का इंजन एक साल डेढ़ साल से खुला पड़ा है, तो मैं तो एक बार उसका यूज़ कर रहा हूँ। बाकी आप पुराना ले सकते हैं अगर अच्छी कंडीशन में मिले, या फिर नए नया भी अभी मेरे ख्याल से मिल ही रहा होगा। तो वर्जन टू का जो नया वाला magnet है वो आप v3 में यूज़ कर सकते हैं। v3 B S six है ये, इसमें यूज़ हो जाएगा। बी एस फोर में होगा या नहीं होगा, B S six version four r15m में होगा या नहीं होगा, वो मैंने खोल के नहीं देखा है भाई। लेकिन जितना मुझे पता है जो इंजन है वो सेम है v3 से लेकर के अभी तक जो r15m आ रही है उसमें, खाली जो एमिशंस वगैरह है, ट्यूनिंग वगैरह उसका डिफरेंस है, बाकी इंटरनल पार्ट्स हैं वो सेम है जितना मुझे पता है। Don't quote me on this. तो अभी ये जो magnet है ये इस बाइक में लगाते हैं एंड देखते हैं कि ये स्टार्ट होगी या फिर इसमें कोई और नुकसान हो चुका है। तो अभी इसका जो ओरिजिनल नट है वो तो इसमें लगने वाला है नहीं, बिकॉज ये जो क्रैंक है इसके जो थ्रेड्स हैं उनको फिर से बनवाना पड़ेगा एंड नट को भी चेंज करना पड़ेगा। बट ये एक पुराना नट पड़ा है मेरे पास, तो ये इसमें समहाउ परफेक्टली फिट हो रहा है। तो एक बार इसको स्टार्ट करके देखना है हमें, पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार आर पी एम तक इंजन को लेकर के जाना है, so it should not be a problem. तो अभी इसको मैं नॉर्मल ही टाइट कर रहा हूँ, प्रॉपरली टाइट नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज इसमें अभी बहुत सारा काम बाकी है जिसके बारे में हम वीडियो के एंड में बात करेंगे। अभी इसकी जो असेंबली है वो कंप्लीट करते हैं। Alright, so moment of truth. अभी इसमें इंजन ऑयल एक बार पुराना ही यूज़ करा है, बिकॉज एज आई सेड, बताता हूँ दो मिनट एक बार इसको स्टार्ट करके देख लेते हैं, बिकॉज स्टार्ट नहीं होगी तो फिर अलग प्लान है, स्टार्ट हो जाएगी तो उसके लिए अलग प्लान है। सो ओके, अभी तो sound सही आ रही है। um, एक बार थोड़ा सा ऑयल सर्कुलेट हो जाता है, उसके बाद थोड़ा सा रेव करके देखेंगे कि तीन चार पाँच हज़ार आरपीएम तक तो लेके जा ही सकते हैं। नाइस।
Okay, so it seems fine, engine को कुछ नहीं हुआ। तो अभी बात करते हैं कि क्या बचा के रख रहा हूँ, जो बता रहा था ना कि वीडियो के लास्ट में बताना है। So let's discuss that. तो बात ऐसी है कि इसकी जो क्रैंक है उसके जो थ्रेड्स हैं वो फिर से बनवाने पड़ेंगे। एंड मैंने मेरे आसपास 150 किलोमीटर में जितनी भी लेथ मशीन शॉप्स को मैं जानता हूँ या फिर मेरे जान पहचान वाले जानते हैं, उनके सबके थ्रू पूछ के देख लिया, वो सब यही बोल रहे हैं कि अगर थ्रेड दोबारा बनवाने हैं क्रैंकशाफ्ट के तो इंजन में से क्रैंकशाफ्ट को निकालना पड़ेगा, which is heart breaking considering कि इसका इंजन एकदम सही है, खाली जो डैमेज हुआ है वो एल एच कवर वाली साइड हुआ है एंड इन सारे पार्ट्स को रिप्लेस करके काम चल सकता है। But me being me, nut तो मेरे को ओरिजिनल लगाना है इसमें 17 मिनी बिट वाला। ये जो अभी लगा हुआ है वो थोड़ा सा कोरस थ्रेड है as compare to the previous, मतलब जो थ्रेड पैटर्न होता है वो फाइन थ्रेड, कोरस थ्रेड ऐसे करके बोला जाता है। उसके बारे में मुझे भी बहुत कुछ सीखना है अभी, थोड़ा मेरी नॉलेज बढ़ जाएगी, मेरे पास टाइम होगा तब मैं थ्रेड पैटर्न के ऊपर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। बट अभी के लिए अपन ये समझ सकते हैं कि जो क्रैंकशाफ्ट पर जो थ्रेड्स हैं उनके लिए प्रॉपर नट नहीं है मेरे पास, और अगर बनवाना है तो अगेन उसके जो थ्रेड्स हैं वो फिर से सही करवाने पड़ेंगे। तो फिर मैं सर्विस सेंटर से अगर मिल जाएगा तो ठीक है, वरना ऑर्डर करके जो उसका 17 मिलीमीटर का नट है वो मंगवा लूँगा and the problem will be solved. तो आप लोगों के लिए इसमें क्या है, वेल r15 version 3 का इंजन रीबिल्ड की वीडियो आने के चांसेस हैं, बट थोड़ा टाइम लगेगा बिकॉज अभी ऑलरेडी बहुत रायता फैला रखा है मैंने, <laughs> काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि पेंडिंग पड़े हैं जो कि पहले मेरे को फिनिश करने हैं इससे। तो अब ये बाइक चलने लायक है? बिल्कुल नहीं, मैं इसको नहीं चलाने वाला हूँ, इसको 1 किलोमीटर भी नहीं चलाने वाला हूँ मैं। इट इज़ जस्ट कि यार कम से कम एक थोड़ा पीस ऑफ माइंड रहता है ना कि हाँ भाई इंजन चला जाता तो 20-30 हज़ार का खर्चा था, फिर वारंटी लेने की सोचता या फिर ऐसा कुछ, बट अब मेरे को पता है कि इसमें खर्चा ज़्यादा है नहीं and I can take care of it on my own, so I am the warranty. तवारिश को जो लोग फॉलो करते हैं वो समझ गए होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ। पर नॉनदलेस यार इसका इंजन बिल्ड आएगा, दैट इज़ फॉर श्योर। उससे पहले ये बाइक कहीं नहीं जा रही है बिकॉज मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो कि किसी को कोई भी बाइक चिपका देते हैं। अगर मैं इसको सेल आउट करूँगा तो भी पहले इसको परफेक्ट करूँगा फिर सेल आउट करने वाला हूँ। So with that being said, इस वाली वीडियो के लिए इतना ही था गाइज। आई होप आप में से काफ़ी लोगों को काफ़ी कुछ इस वीडियो के थ्रू सीखने को मिला होगा। And again manufacturers just in case, वैसे कौन ही देखता है, बट जस्ट इन केस अगर yamaha के किसी भी बंदे के पास ये वीडियो पहुंची है एंड उनके पास ये अथॉरिटी है कि वो कुछ कर सकते हैं इसके बारे में, then please do it, because ये गलत है यार, ऐसा नहीं होना चाहिए था। क्योंकि ये बाइक बहुत प्यार से चली है यार, मतलब हद से ज़्यादा प्यार से चली है, फिर भी इसके साथ ऐसा हुआ है तो किसी भी बाइक के साथ ऐसा हो सकता है। बाकी मेरी तो यही प्रे है कि ना हो। हालांकि अगर आप मेरे जैसे हैं सन की दिमाग के कि मेरे साथ ऐसा हो गया तो मैं क्या करूँगा, तो अभी भाई वर्जन 2 का magnet लेकर के रिप्लेस करा लो and you will be good to go. With that being said, फिर मिलेंगे कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए Bye bye, ride safe and take care of your machine. Ciao.